Hey guys, कैसे हैं आप उम्मीद करता हूँ? आप सबी अच्छे होंगे, So guys, आज किस वीडियो में हं बात करने वाले हैं How to apply lock, कैसे application को lock कर सकते हैं, किसी भी application को lock करना चाते हैं, तो कैसे कर पाएंगे? वीडियो को एंड तर देखना वीडियो को बिल्कुर भी स्किप नहीं करना है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली वा रहा है तो प्लीज से चैनल को सब्सक्राइब करके वैल आइकन को प्रेस्ट कर देना है जिससे कि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिविकेशन मिलती रहे विडियो फर्स अपल यहां से आपको एक एप्लिकेशन देख लेना है जिसका नाम है फोन मास्टर तो फोन मास्टर यहां पर देखाई दे रहा है कुछ इस तरह का आइकन रहता है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है नेक्स यहां से आपको स्क्रोल कर लेना है और यहां पर एप लॉक का उप्शन मिल जाता है आपको तो एप लॉक पर क्लिक करना है नेक्स यहां से आपको एक पैटरन ड्रो कर लेना है तो मैं एक simple सा pattern draw कर लेता हूँ फिर आपको यहाँ से दुवारा से draw करना होगा मैं इसे दुवारा confirm कर देता हूँ फिर यहाँ से आपको यह security question पूछता है तो यहाँ पर आपका what is your middle name तो middle name में मैं यहाँ पर अपना मेरा last name है मुहम्मद आस मुहम्मद नेक्स इसे आपको save कर देना है इससे क्या होता है वाइद है पर आप password को भूल जाते हैं तो यह password recover करने में मदद करता है तो अभी हम यहाँ पर एक chrome को lock कर लेते हैं तो यहाँ पर यह lock हो चुका है blue tick हो गया है और next यहाँ से आपको एक application और कर लेते हैं Gmail तो यह दो application lock कर लिए हमने और यहाँ से आपको अगर setting पर जाना है और यहाँ से आप इसे password को change भी कर सकते हैं और security question को यहाँ से आप change कर सकते हैं अगर चाहें तब अब यहाँ से back करते हैं अब यहाँ पर chrome को open करके दिखाते हैं Chrome को open किया तो यहाँ पर pattern मांग रहा है तो हमने जैसे pattern को draw किया हमारा chrome open हो चुगा है तो इस तरह किसे आप किसी भी application को lock कर सकते हैं इस spawn में आज की इस video में इतना है मिलते हैं एक next interesting video के साथ